हेलो दोस्तों तो छली हम लोग बात करें एंसी यार्टी करच्छा साथवी की हमारा अतीत के तुबारे में मैं बात करनी है याद रखना है आपको कि करच्छा चटवी विन जो भी आपकी चार भुक्स जरूरी थी वो हम लोग चार ही देख चुके हैं पहली थी आपकी राजमितिक जीवन भागे दूसरी थी हमारा तीत फर्ष्ट तीसरी थी हमारी पित्वी हमारा आवा और हुर्थ नंबर की योग थी आपकी बिग्या कच्छा चटवी ठीक कच्छा साथ भी में विए में चार ही वोग देखनी है जो हमारे लिए मत हुआ है पहली आपकी साम हमारा अतीद दो की नाम से तरह इसके बाद बात करेंगे हम लोग हमारा परियाबन फिर उसके बाद देखेंगे बिग्यान चार वुक्स हम लोग कच्छा साथ भी में बात करेंगे जब आप लोग दुकान पर जाएंगे या कही मार्केट से खरीदेंगे तो उसके और याद रखना आपके जितने भी लेक्चर इंची इयाइटी से सब्मंदित बन रहे हैं वो सभी एंची इयाइटी के नाम से जो आपकी फिले लिष्ट सूची है उसमें डाल दिये जाते हैं करम से वहां डले गुए है इसमें आकर हम लोग देखेंगे क्या विसाय सूच सब्सक्रांगी देख लेते ही हुँआ इस पुस्तक में हम लोग पढ़ेंगे पहला अध्याय होगा हमारा हजार वसं के दोरान हुए परिवत्नों की पढ़ित दाल करेंगे दूसरी अध्याय में हम लोग नए राजा और उनकी राज जी देंगे तीसरे चप्टर में हम लो दिल्ली के सुद्दान देखेंगे दिल्ली के सुद्दान चौपरा चेप्टर होगा हमारा मुगल समराज क्या होगा मुगल समराज माजबा होगा सासक और इमालते और छटबा होगा नगर ब्यापारी और सिल्पी जन साथवा चेप्टर होगा हमारा जन जादियां, खाना वदोस्ट और एक जगे बसे हुए समुदाय आठवा होगा इस सुल से अनुराख और नौवा चेप्टर होगा हमारा छेत्रीय संस्कितियों का निर्मार दसबे चेप्टर में हम लोग बात करेंगे, अठायरवी सतापदी में नए राजनितिक गठन के बारे, इस तरह से हमारे दस चेप्टर होगे, फिर से बोल देता हम मैं एक बार लोग बार बार दोहरा आराम कि कच्छा आटवी तक कि जो भी आपकी एंसी आटीम, बहुत ही सा पते आपका बेस कीर होगा, बेस मजबूत होगा, ठीले, इसे एक दो बार आराम से सुनिए, बिलकुल टैंसन फिरेओगा, आपको समझ में आ जाएगा, आप सुरूँ से अगर पढ़ना सुरूँ किये, तभी से टैंसल ले ना सुरूँ कर दिए, तो जितना समझ में आऻ अभी रहा होगा वो भी उड़ जाएगा इसलिए अगर नहीं समझ में आ रहा है फिर भी एक बार उसे आराम से सुनिए परिया फिर पढ़िए बिल्कुल टैंसन मत लेकर पढ़िए पहली बार पहली बार एक बार नॉर्मल देख लिए अपने आप मुझे लगता है 90% तक बारे में जानेगे ठीक?